हेलो दोस्तों, Dekho Sikho Study में आप सभी लोगों का स्वागत। दोस्तों 5 अगस्त 2019 आज है और जो है 5 अगस्त का जो है यहाँ पर करंट अफेयर आप देखने वाले हैं। आने वाले सभी exam railway NTPC, railway group D, UP triple C, UPSI, RPF, police, दोस्तों सभी एग्जाम जिसमें आपके करंट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जीके से क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं दोस्तों, उन सभी लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट ये वीडियो होगा। तो जिन लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों। तो सबसे पहला नंबर जो पॉइंट है दोस्तों, अर्थशास्त्री और आरबीआई के पूर्व डिप्टी गवर्नर सुबीर गोकर्ण, सुबीर गोकर्ण जी का जो है यहाँ पर निधन हो गया है। वो कब हुआ है दोस्तों? तो ये आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। तीस जुलाई, तीस जुलाई 2019 को जो है इनका निधन हो गया दोस्तों। इसको याद रखना है, 30 जुलाई 2019 को इनका जो है निधन हो गया है। अर्थशास्त्री और आरबीआई के पूर्व डिप्टी गवर्नर सुबीर गोकर्ण जी थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आ सकता है। जर्लिन कनिका, जर्लिन कनिका ने 2019 world deaf youth badminton champion में स्वर्ण पदक जीता है। वे किस राज्य से हैं दोस्तों? तो जर्लिन, जर्लिन अनिका जो है दोस्तों ये आपकी है, जो राज्य है वो है तमिलनाडु से, और इन्होंने जो है 2019 वर्ल्ड डेफ यूथ बैडमिंटनशिप में स्वर्ण पदक जीता है, गोल्ड मेडल जीता है, ठीक है। याद रखना है जर्लिन अनिका जो है 2019 वर्ल्ड डेफ यूथ बैडमिंटनशिप जो है इसमें जो इन्होंने स्वर्ण पदक यानी कि गोल्ड मेडल जीता है, ये तमिलनाडु से है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों तो बिहार में कोसी और किस नदी को आपस में जोड़ने के लिए केंद्र सरकार ने उनचास सौ करोड़ रुपए की परियोजना को मंजूरी दी है दोस्तों। यहाँ पर कोसी और किस नदी को जो है आपस में जोड़ने के लिए जो है केंद्र सरकार ने उनचास सौ करोड़ रुपए की परियोजना की मंजूरी दी है दोस्तों। तो मेची नदी है, याद रखिए मेची नदी जो है इसको जोड़ने के लिए और कोसी नदी को जोड़ने के लिए जो है उनचास सौ करोड़ रुपए जो है ये भारत सरकार जो है, केंद्र सरकार जो है यहाँ पर परियोजना में लगाएगी या इसकी मंजूरी दी है, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों इसमें आपको बताना है कि भारत के क्रिकेट क्लब के पूर्व अध्यक्ष का नाम बताइए जिसका नाम, जिसका नाम चर्च गेट पर स्थित दिन शाह वेचा रोड पर गेट को दिया जाएगा दोस्तों। तो कौन से गेट को दिया जाएगा, उनका क्या नाम है? तो विजय मर्चेंट जी के नाम पर दिया जाएगा, जो दिन शाह वेचा रोड है उसके गेट का नाम दिया जाएगा दोस्तों, ठीक है। चर्च गेट पर स्थित दिन शाह वेचा रोड पर जो है गेट का नाम दिया जाएगा विजय मर्चेंट के नाम पर, जो कि भारत के क्रिकेट क्लब के पूर्व अध्यक्ष का नाम है, ठीक है, इनके नाम पर जो है नाम रखा जाएगा।
नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट पॉइंट, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के आईटी सेवा फर्म, आईटी सेवा फर्म माइंडट्री के नए प्रबंधक निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी का नाम याद रखिए, एग्जाम में आ सकता है, देवाशीष चटर्जी। क्या है? भारत के आईटी सेवा फर्म माइंडट्री के नए प्रबंधक निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी हैं, ठीक है, याद रखिएगा देवाशीष चटर्जी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करते हैं दोस्तों। तो हाल ही में आरबीआई ने किस बैंक पर 50 लाख रुपए का जुर्माना लगाया? ये याद रखिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। हाल ही में आरबीआई ने किस बैंक पर 50 लाख रुपए का जुर्माना लगाया दोस्तों? तो पीएनबी बैंक है वो, पीएनबी बैंक पर ये 50 लाख रुपए का जुर्माना आरबीआई ने लगाया है। चलिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करते हैं दोस्तों। तो हाल ही में लेखा महानियंत्रक के रूप में किसे पदभार, किसने जो है पदभार ग्रहण किया है? हाल ही में लेखा महानियंत्रक के रूप में किसने पदभार ग्रहण किया है? गिरिराज प्रसाद गुप्ता। ये मैं दूसरी बार ले रहा हूं, एग्जाम में पूछा सकता है। गिरिराज प्रसाद गुप्ता जी ने क्या किया है, कौन सा पदभार ग्रहण किया है? लेखा महानियंत्रक का, लेखा महानियंत्रक का जो है इन्होंने पदभार संभाला या ग्रहण किया है, गिरिराज प्रसाद गुप्ता, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, तो हाल ही में किस फुटबॉल खिलाड़ी पर तीन महीने का प्रतिबंध लगाया गया? कौन सा फुटबॉल खिलाड़ी है? हाल ही में किस फुटबॉल खिलाड़ी पर तीन महीने का प्रतिबंध लगाया दोस्तों? तो इनका नाम है लियोनल मेसी। मेसी जी पर जो है यहाँ पर तीन महीने का प्रतिबंध लगा है, याद रखिएगा। लियोनल मेसी में जो है, मेसी पर जो है यहाँ पर तीन महीने का प्रतिबंध लगा है, फुटबॉल के खिलाड़ी हैं। चलिए next question, next important point की बात करें दोस्तों, तो हाल ही में डिजिटल, हाल ही में डिजिटल फिंगरप्रिंट्स और आइरिस स्कैनिंग प्रणाली अपनाने वाला पहला जो राज्य है उसका नाम आपको याद रखना है, वो राज्य दोस्तों महाराष्ट्र। महाराष्ट्र जो है क्या है, हाल ही में डिजिटल फिंगर प्रिंट्स और आइरिस स्कैनिंग प्रणाली को अपनाने वाला पहला जो राज्य दोस्तों वो महाराष्ट्र है, ठीक है। महाराष्ट्र पहला राज्य है डिजिटल फिंगरप्रिंट्स और आइरिस स्कैनिंग प्रणाली को अपनाने वाला। चलिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करें दोस्तों, तो हाल ही में किस देश ने राष्ट्र राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी को जो यहाँ पर नेशनल ऑर्डर ऑफ मेरिट से सम्मानित किया? कौन सा देश है दोस्तों? तो गिनी देश है, गिनी देश पर ये गए थे, ठीक है। हाल ही में किस देश ने राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी को यहाँ पर नेशनल ऑर्डर ऑफ मेरिट से सम्मानित किया गया? गिनी, गिनी देश ने सम्मानित किया गया, याद रखिएगा। कौन सा ये जो है मेरिट दे रहे हैं? नेशनल ऑर्डर ऑफ मेरिट से सम्मानित इन्होंने किया है, नेशनल ऑर्डर ऑफ मेरिट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड यानी कि एनएसजी महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार किसे सौंपा गया है? तो एस एस देशवाल को, एस एस देशवाल को क्या अतिरिक्त प्रभार मिला है, किस चीज का? राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड का, एनएसजी महानिदेशक का जो है इनको एक जो है अतिरिक्त प्रभार मिला है, ठीक है, एस एस जो है देशवाल को। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करें दोस्तों तो हाल ही में शंघाई CNAPS जो है के साथ जुड़ने वाला पहला भारतीय बैंक कौन बना है? SBI दोस्तों, SBI बना है। याद रखिए कौन सा है, क्या है? हाल ही में शंघाई में CNAPS के साथ जो है जुड़ने वाला पहला भारतीय बैंक कौन बना है दोस्तों? तो वो बना है SBI दोस्तों, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है दोस्तों, हाल ही में हाल ही में मधुमिता हजारिका भगत को किस देश में भारत का अगला उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है? दोस्तों हाल ही में मधुमिका मधुमिता हजारिका भगत को किस देश में जो भारत का अगला उच्च आयुक्त नियुक्त किया गया दोस्तों? तो साइप्रस में, साइप्रस में दोस्तों याद रखिएगा, साइप्रस में मधुमिता हजारिका भगत को जो यहाँ पर क्या नियुक्त किया गया है, नियुक्त किया है दोस्तों भारत का अगला उच्चायुक्त, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आ सकता है, हाल ही में मिस, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, पक्का एग्जाम में आएगा। हाल ही में मिस इंग्लैंड 2019, मिस इंग्लैंड 2019 के खिताब जो है इसका खिताब किसने जीता है दोस्तों? तो भाषा मुखर्जी। ये जो है, ये जो है कहाँ की मूल निवासी हैं, मतलब मूल भारतीय मूल की ये हैं, ठीक है, भारतीय मूल की ये हैं, इसलिए आपके एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और इन्होंने जो है मिस इंग्लैंड 2019 का खिताब इन्होंने जीत लिया है, ठीक है। ये भारतीय मूल की हैं भाषा मुखर्जी, भाषा है तो भारतीय मूल की आप ऐसे याद कर सकते हैं, भाषा मुखर्जी हैं जिन्होंने मिस इंडिया 2019 का खिताब जीत लिया है, ठीक है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, पक्का एग्जाम में आएगा, 100% लिख लीजिए। नेक्स्ट बात करें दोस्तों तो हाल ही में देवदास, हाल ही में देवदास कनकाल का निधन हुआ, वे कौन थे दोस्तों? तो अभिनेता थे, अभिनेता थे दोस्तों। यहाँ पर ये क्या थे? एक्टर थे, अभिनेता थे। क्या नाम है? देवदास कनकाल, ठीक है। इनका हाल ही में निधन हो गया, ये अभिनेता थे। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों तो हाल ही में, हाल ही में Indo Lanka chamber of commerce and industries की ग्यारहवीं वार्षिक बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो कोलंबो में दोस्तों, कोलंबो में ये जो है आपका वार्षिक जो है बैठक आयोजित किया गया। क्या है? हाल ही में Indo Lanka chambers, Chamber of commerce and industries की ग्यारहवीं वार्षिक बैठक जो है ये कोलंबो में दोस्तों जो है आयोजित किया गया। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों, तो हाल ही में रामनाथ कोविंद ने महात्मा गांधी और खादी, महात्मा गांधी और खादी पर प्रदर्शनी का उद्घाटन कहाँ किया? गाम्बिया में दोस्तों, गाम्बिया में उद्घाटन किया है। ठीक है, हाल ही में रामनाथ कोविंद ने महात्मा गांधी और खादी पर प्रदर्शनी का उद्घाटन कहाँ किया? गाम्बिया में दोस्तों, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, तो चौथा चौथा दक्षिण एशियाई स्पीकर शिखर सम्मेलन कहाँ होगा? चौथा दक्षिण एशियाई स्पीकर शिखर सम्मेलन कहाँ होगा दोस्तों? तो मालदीव में, मालदीव में होगा दोस्तों चौथा दक्षिण एशियाई स्पीकर शिखर सम्मेलन, याद रखिएगा, ये आपके एग्जाम में आ सकता है। कहां पर होगा? मालदीव में। नेक्स्ट बात करें दोस्तों, तो हाल ही में किस राज्य सरकार ने, देखिए किस राज्य सरकार ने वही डिक्री योजना शुरू की? डिक्री योजना किस राज्य सरकार ने दोस्तों आपकी शुरू किया है? हाल ही में गुजरात ने, याद रखिए गुजरात ने शुरू किया है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करें दोस्तों, तो विश्व बैंक की जीडीपी रैंकिंग में दूसरी बार मैं ले रहा हूं इसको, विश्व बैंक की जीडीपी रैंकिंग में 2018 में दोस्तों जो है कौन सा देश शीर्ष स्थान पर सूचीबद्ध हुआ? वही क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछा जा सकता है। तो संयुक्त राज्य अमेरिका, अमेरिका आपको याद रखना है दोस्तों, संयुक्त राज्य अमेरिका जो है विश्व बैंक के जीडीपी रैंकिंग में जो है शीर्ष पर सूचीबद्ध रहा, शीर्ष पर आया है, पहले नंबर पर रहा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात करें दोस्तों, तो telecom company Airtel, telecom company जो एयरटेल है 2020 के किस महीने तक पूरे भारत में 3G service बंद करने की घोषणा किया है? ठीक है, क्या किया है टेलीकॉम कंपनी एयरटेल ने 2020 के 20 के किस महीने में जो है यहाँ पर किस महीने तक जो है पूरे भारत में 3G service ये बंद करने की घोषणा किया है? तो 2020 का जो है मार्च, मार्च 2020 में ये क्या कह रहा है कि हम बंद कर देंगे अपनी 3G सेवा जितनी भी है भारत में। ठीक है, तो याद रखिएगा कौन सी कंपनी है टेलीकॉम, तो ये एयरटेल की कंपनी बोल रही है। चलिए अब बात करते हैं दोस्तों कि कौन सा कौन सा क्वेश्चन आपके कल एग्जाम में, सॉरी कल जो है करंट अफेयर में आपके पूछा गया था। तो करंट अफेयर में दोस्तों आपके कल हमने पूछा था कि हाल ही में, याद रखिए, देखिए हाल ही में जारी क्यू एस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी की रैंकिंग के अनुसार छात्रों के लिए दुनिया का सबसे अच्छा शहर कौन सा है? तो सबसे अच्छा जो शहर है दोस्तों वो है लंदन। ठीक है, साथ ही साथ मैं बता दूं जो है बेंगलुरु जो है दोस्तों वो आपका इक्यासीवां नंबर का जो है आ, आ, सबसे अच्छा छात्रों के लिए है और वो भारत में है। ठीक है, वो भी आया है शीर्ष पर। तो शीर्ष पर तो जो है आप जानते हैं सबसे नंबर वन पे आया लंदन, इक्यासीवें नंबर पर जो है हमारे देश का बेंगलुरु शहर है। ठीक है, तो दोस्तों आपको ये भी याद रखना है, आपके एग्जाम में आ सकता है। आज का सवाल है, देखते हैं कौन कौन लोग सही जवाब देते हैं। कमेंट बॉक्स में सभी लोग इसका उत्तर देंगे। हाल ही में जारी वर्ल्ड बैंक कि वैश्विक जीडीपी रैंकिंग में कौन देश शीर्ष पर रहा। अभी मैंने आप सभी लोगों को बताया, हाल ही में जारी वर्ल्ड बैंक वर्ल्ड बैंक की वैश्विक जीडीपी रैंकिंग में कौन देश शीर्ष पर रहा? जापान, चीन, अमेरिका या इनमें से कोई नहीं? सभी लोग कमेंट बॉक्स में उत्तर देंगे, देखते हैं कौन कौन लोग सही जवाब देते हैं। ठीक है, बताइएगा कि वर्ल्ड बैंक की वैश्विक जीडीपी रैंकिंग में कौन शीर्ष पर रहा, यानी पहले नंबर पर कौन रहा। ठीक है, तो देखिए दोस्तों आज था पाँच अगस्त, 5 अगस्त 2019। मैंने 20 प्लस यहाँ पर जो है 24 के करीब मैंने यहाँ पर करंट अफेयर कवर किए। आशा करते हैं दोस्तों कि हमारा प्रयास, हमारे वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे मोटिवेशन के लिए वीडियो को अधिक से अधिक लाइक किया कीजिए दोस्तों। और अगर आपने Dekho Sikho Study इस यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो नीचे रेड का बटन है सब्सक्राइब और बगल में एक बेल आइकन है Dekho Sikho Study के जो सब्सक्राइब कर लिए, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए दोस्तों, जिससे आने वाले सभी वीडियोस के अपडेट आपको मिलते रहें। देखते रहिए Dekho Sikho Study. हमारा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।